हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको राजमा की रस्पी बता रही हूँ इसके लिए हमने 200 ग्राम राजमा लिये हैं जिसे हमने राज को 6-7 गंटे भीगा कर रखा है अभी उसे मैंने साफ पानी में 5-6 बार धो लिया है और इसलिए हमने 2 मीडियम प्याज और 7-8 कलिया लसुन की हमने मिक्सी में बारिक पिष ली है और उसके लिए 3 टमाटर 6-7 मिर्ची और 1 इच अद्रक का टुकड़ा है वह हमें मिक्सी में बारिक पिष नहीं है थोड़ा कडी पत्ता आदा टीज़इस्पून हल्दी तीन टीज़इस्पून गरμ मसाला 2 टीज़इस्पून नमक और मौं हम चाहब और धाललेंगे और हीन डालेंगे मौजे में 30 सपून हमना जीर डालेंगे कि तेल हमारा हमारा गरम हो लगा है अभी आंते हम दालेंगे जीरालार हो रहा है अभी उसमें हम जड़ा सी हिंग डालेंगे और फिर कड़ी पत्ता जड़ा है और इसमें हम किसा हुआ प्राइच अनक्सिम की पेस आएगे और इसे बुनेंगे इसे बुनेंगे तक खिलाते रहेंगे अभी हमारा मसारा लाल हो गया है इसमें हम टमाटर अद्रक और मिर्ची की पेस दालेंगे और इस मसाले को हम बुनेंगे इसके साथ इसमें अभी हम हल्दी पॉडर मिर्ची पॉडर गरम मसाला और नमक डालेंगे और इसे तेह छोड़ने था कि इस मसाले को हम बुनते रहेंगे अब यह हमारा मसाला होने वाला है बुन चुका है अब यह हम इसमें राजमा डालेंगे अब यह हम बुड़ने राजम हैंगे अब इसे हम उपर में डालके 5-6 सीटी लगाएंगे और इसमें अपने हिसाब से पानी डालेंगे इसको जैसे रसा चाहिए वैसे राजमा को चाहुल के साथ ज़्यादा अच्छे लगते हैं अब यह राजमा हमने कुकर में डाल दिया है अभी इसमें हम थोड़ा सा टाने का पिंच थोड़ा साने का सोडा डालेंगे और इसमें हम पानी मिलाएंगे और इसे अब यह हम गैस पर रख देंगे और पांच-छे सीटी लगाएंगे हमारे राजमा त्यार हो जाएंगे कि अब हैं यह हमारे राजमा लीडी हो गए चे सार fals परिने के बाद मैंने इस में अवार निकलने के बाद कुप कर खोला है कि देखे हमारे राजमा देखे हो गए कि इसे दधनिया से घार्णिश करें तरह हैं हमारे राजमा इस मुण्य कीजिए और सस्क्राइब कीजिए थैंक यू